दोस्तों, बहुत फेमस क्वेश्चन है और अक्सर स्टूडेंट्स मुझसे पूछते हैं। मैं वैसे भी क्लास में बोलता ही रहता हूँ, puchoto, तो <laughs> लोग क्वेश्चन पूछते हैं, बताओ तो what would be the time after which a projectile or its direction of motion becomes perpendicular to its initial direction of motion. मतलब वो टाइम बताना है जब projectile अपनी इनिशियल जो velocity है उसके perpendicular चलने लगेगा। अब चलने लगेगा मतलब velocity है, तो मतलब उसकी जो velocity है वो उस मोमेंट की velocity वो उसकी इनिशियल velocity के perpendicular कब हो जाएगी, वो टाइम बताओ। और इसमें क्वेश्चन ऐड कर सकते हैं कि भाई वहाँ पे स्पीड भी बताओ, वहाँ पे एंगल भी बताओ, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे डाल सकते हैं। तो देखिए ये सारी चीज़ें इंटरकनेक्टेड हैं, अगर आप एक चीज़ समझ सको कि हो क्या रहा है। अगर आपको फिगर दिख रहा हो, ये मैंने जो बनाया है ये इनिशियल डायरेक्शन और ये फाइनल डायरेक्शन है। ये फाइनल का मतलब ये नहीं कि पूरा Motion कंप्लीट होने के बाद, फाइनल मतलब वो टाइम जब perpendicular हो रहा है। तो मान लेते हैं कि यहाँ पे कोई एंगल बना रहा है थीटा, मैंने यहाँ पे 57 दिखा रखा है, फॉर ए पर्टिकुलर एग्जाम्पल आप बोल सकते हैं कि जैसे मान लीजिए यहाँ पे थीटा बना रहा हो, तो perpendicular का मतलब क्या है? perpendicular का मतलब ये कि जैसे ये हॉरिजॉन्टल से थीटा बनाए तो ये हॉरिजॉन्टल से कितना बनाए कि जिससे इनिशियल डायरेक्शन, इनिशियल को भी मैं यही दिखा देता हूँ, ये रहा इनिशियल, भाई ये है इनिशियल u और ये उस मोमेंट पे v है, और v आप बोल रहे हो u से 90 डिग्री पे होना चाहिए, u आप बोल रहे हो कि हॉरिजॉन्टल से थीटा था और v और u में 90 है, तो क्या ये एंगल 90 माइनस थीटा नहीं होना चाहिए? बताओ तो क्या ये एंगल कितना होना चाहिए? 90 minus theta. This angle must be 90 minus theta so that this velocity v may be perpendicular to initial velocity u. Otherwise they will not be perpendicular. भाई perpendicular होने के लिए u और v के बीच में 90 डिग्री का एंगल बनना चाहिए ना। तो अगर u horizontal से थीटा बना रहा है तो v should make an angle 90 minus theta with the horizontal. यहीं से कहानी स्टार्ट होती है। पहले तो आप ये समझो, 57 का जो मैंने एग्जाम्पल दिया था, अगर वो 57 है तो 33 होना चाहिए, तभी तो 90 होगा। तो अब इसमें आगे क्या, तो आगे आपको ये करना है कि भाई Projectile Motion में ऐसी कौन सी चीज है जो कभी चेंज नहीं होती। अब बोलोगे एक्सेलरेशन जी, हर समय एक्सेलरेशन जी रहता है, मैं बोलूंगा बिल्कुल सही है। और आगे बताओ velocity में बताओ ऐसी कौन सी चीज है जो हमेशा सेम रहती हो। क्या number 1 velocity? No. Speed? No. Velocity का वाई कंपोनेंट? नो। Velocity का एक्स कंपोनेंट? यस। Velocity का एक्स कंपोनेंट, projectile का एक्स मोशन यूनिफॉर्म होता है, कभी चेंज नहीं होता। एक्स कंपोनेंट पहले कितना था यू का, थीटा जब एंगल बना रहा था u cos theta. अब v जो है यहाँ पे इसका भी एक्स कंपोनेंट वही होगा क्योंकि एक्स कंपोनेंट तो कभी चेंज नहीं हुआ, और बट इसका एक्स कंपोनेंट होगा v cos 90 minus theta.
Cos 90 minus theta sine theta होता है तो u cos theta is equal to v sine theta. तो जो v की वैल्यू आएगी वो आएगी u cos theta by sine theta, यानी कि u cot theta. जो v की वैल्यू आएगी वो आएगी u cot theta. तो पहले तो आप वो एंगल आप समझ गए कि जहां पे perpendicular होगा 90 माइनस थीटा। दूसरा वहां पे स्पीड समझ गए u cot theta, वहां पे स्पीड इतनी होगी। डायरेक्शन ऑफ मोशन समझ गए आप कितनी होगी, तो velocity समझ गए, velocity में ये होता है स्पीड और डायरेक्शन। अब खाली टाइम ही तो बचा है। टाइम projectile में अगर तुमने मेरे सारे वीडियोस देखे होंगे मुन्ना तो समझ गए होंगे, टाइम हमेशा वाई डायरेक्शन ऑफ मोशन से निकालते हैं। ये देखो मैं क्लास में पढ़ाता हूँ तो टाइम के आगे लिख देता हूँ वाई, टाइम हमेशा वाई डायरेक्शन ऑफ मोशन से निकालते हैं। तो वाई में initial velocity कितनी थी, u sin theta थी। कितनी थी, u sin theta. अब कितनी है, अब देखो ये v है, v का अगर ये एंगल 90 माइनस थीटा है, ये वाला एंगल, तो यहाँ से ये वाला एंगल थीटा होगा, तो ये होगा v cos theta, ये होगा v sin theta. अब है v cos theta, but downward होने से minus v cos theta, downward होने से माइनस v cos theta. तो y में अगर हम v is equal to u plus at लगाएं तो v लिखेंगे माइनस का u cos theta, sorry v लिखेंगे माइनस का v cos theta. अब v cos theta में v की जगह हम u cot theta भी रख देंगे। तो देखो मैंने यही लिखा, u cot theta है, cot theta होता है cos theta by sin theta, हम्म, फिर एक cos theta और आएगा, तो cos theta cos theta cos square theta हो गया। U की जगह u sin theta ही लिखा है और at की जगह माइनस जी टी लिखा है। अब मुझे t चाहिए तो मैं ये माइनस जी टी वाला टर्म दूसरी साइड ले आया, u sin theta को u sin theta रहने दिया, और जो माइनस वाला टर्म था इधर ये वाला, ये cot, cos square theta by sin theta, ये इधर आके प्लस हो गया। अब जब u आप कॉमन लोगे तो देखो ये sin theta यहाँ मल्टीप्लाई होकर sin square theta plus ऊपर cos square theta वन बन जाएगा, sin square theta plus cos square theta one, नीचे sin theta, g को इधर ले आओ, तो ये आ गया हमारा answer t is equal to u upon g sin theta. That's it, this is the time, यही आंसर है, u upon g sin theta, denominator में आया रहा है sin theta. इस टाइम बाद projectile अपनी इनिशियल डायरेक्शन के perpendicular हो जाएगा। ये अगर आपको समझ में आ गया हो तो बहुत बढ़िया, ना समझ में आया हो तो क्या समझ में नहीं आया कमेंट में लिख के बताओ। उसके बावजूद भी अगर कोई projectile का क्वेश्चन फिजिक्स में कोई भी या किसी भी सब्जेक्ट का कोई भी question, physics chemistry math, physics chemistry bio, board plus engineering, board plus medical, जो भी आप तैयारी कर रहे हो, कोई भी क्वेश्चन डाउट हो उसका पिक खींचो, स्नैपशॉट खींचो, पूछो तो ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करो, वहाँ पे कमेंट में डाल दो, पोस्ट में डाल दो, आंसर आपको वहीं पे मिल जाएगा। ठीक है।